हलो रवीवान मैं कलपता ब्यूटी नाइन से आज की विडियो में आप देखेंगे ग्लासी ग्लास स्किन मेकप लुक फर इंडियन स्किन बहुत ही इजी मेकप लुक आज की विडियो में आपको बताऊंगी यहाँ पर मैंने ये मेकप लुक क्रियेट किया है जो की बहुत ही इजी है क्रियेट करने में बहुत ही लिमिटेट प्रोडक्स के साथ मैंने इसे क्रियेट किया है और आप भी अपने अविलेबल प्रोडक इस लुग को क्रियेट कर सकते हैं तो चलिए फटा फट शुरू करते हैं आज का विडियो स्टार्ट करते हैं चहरे को प्रेप करने के साथ तो आज को जो हमारा मेक-ब लुग होने वाला है वो होने वाला है एकदम द्धुई और एकदम ग्लासी ग्लास तो उसके लिए चहरे की प्रेपिंग करना बहुत ही important है अब अगर हम बात glassy makeup की करते हैं तो हमें जरूरत होती है dewy products की बट हमारे पास हर बार जो है dewy products या तो available नहीं होते हैं या फिर कहीं तफ़ा हमारा budget नहीं होता है कि हम new products purchase करें तो दोस्तों यहां पर मेरे पास जो products हैं वो सारे dewy तो नहीं है लेकिन make-up को dewy कैसे बनाना है आपके available products में ये मैं आपको आज बताऊंगी तो कुछ hacks हैं जो मैं आपको बताना चाहूंगी कि आप किस तरीके से glassy dumb makeup look create कर सकते हैं तो यहां पर मेरा face एकदम raw है मैंने अपना face clean and clear face wash दे wash किया है और directly camera के सामने आके बैटके तो अब सबसे पहली step जो मैं करूंगी वो है toner आपकी skin को अच्छे तरीके से tone करना बहुत ही important है क्योंकि जब हम अपनी skin को tone करते हैं तो काफी हमारी skin जो है fresh feel होती है और साथ ही में makeup long lasting भी हो जाता है तो हमें rose water यूज करूंगी तो दोस्तों rose water के बार हम हमेशा यूज करते हैं moisturizer यहां मैं moisturizer यूज कर दूंगी जो की है setafil से moisturizer भी हमने लगा लिया है और moisturizer के बाद हम यूज करते हैं primer प्राइमर के लिए मैं यूज करूंगी camera से यह primer जो है 24 hours day primer दोस्तों अगर आपके परस dewy finish primer है तो बहुत ही अच्छी बात है अगर नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है तो प्राइमर के बाद जो चीज मैं यूज करने वाली हूँ वो है Miss Claire से यह eliminator base तो इसे हम अपने पूरे चहरे पर लगा लेंगे हलाकि इसका shade dark है बढ़ इसका काम है आपके चहरे पर glow लाना तो इसके shade से आशच कोई भी परक नहीं पड़ेगा क्योंकि इसके उपर हमारे foundation की layer आएगी क्योंकि आएगी दोस्तों यहाँ पर मैं से ब्रश से ब्लेंड कर रही हूँ तो दोस्तों यहाँ पर आप glow तो देखी सकते हैं eliminator makeup base हमने यहाँ पर यूज किया है और इसके बाद हम यूज करेंगे foundation foundation आपको low to medium coverage यूज करना है आप high coverage foundation यूज करना avoid करें क्योंकि हम makeup look dewy चाहते हैं और जब हम बात glassy makeup की करते हैं तो वो होता है dewy makeup जो की बहुत ही minimal होता है minimal colors के साथ होता है minimal makeup base के साथ होता है तो इसलिए high coverage foundations को आप avoid करें यहां पर मैं यूज करूँगी PAC से यह HD liquid foundation तो दोस्तों यहां पर यह foundation जो है medium to high coverage है medium to low या low to medium coverage नहीं है तो यहां पर हम इसकी मातरा कम इस्तमाल करेंगे और साथ ही में इसके मैं यहां पर इसमें mix करूँगी थोड़ा सा moisturizer और साथ में थोड़ा सा eliminator ताकि यह foundation बन जाए एकदम dewy और इसका coverage भी जो है कम हो जाएगा झा चान करते है झाल झाल तोस्ता हम ब्लेंडर की मदद से जथे तरीके से सेट कर लेते हैं ज्यादा नहीं करना है वरना प्राड़क्ट एब्सॉब हो जाएगा और हमारा ग्लोईनेस चला जाएगा फेस से तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि फेस में जो है एक अलग ग्लोव है और शाद ऐसे ब्लेंड नहीं हुआ है तो आप देख सकते हैं कि चेहरे में जो है एक ग्लोव दिखाई दे रहा है और अटोमाटिकली क्योंकि हमने इसमें यूज किया है और अब तक हमने पाउडर से जो है सेट नहीं किया है यहाँ पर हम पाउडर का इस्तमाल बहुत ही कम रखेंगे आज क्योंकि हमें जो है ड्यूई फिनिश और ग्लासी ग्लास मेकब लोग चाहिए यहाँ पर मैं यूज करूँगी मेबलीन फिटमी से यह कॉमपाक पाउडर जुसको शेर है लाइट आईवरी मैं आई एरिया में जो है सेट कर रही हूँ अच्छे से और थोड़ा सा अपने टी जोन पर क्योंकि मुझे भी बहुत ज़ल्दी स्वेटिंग होती है दो तो इसके बाद हम कम्प्लीट कर लेते हैं आई मेकप आई मेकप बहुत ही मिनिमल हम रखेंगे जिसके लिए मैं यूज करूँगी बेर न्यूट से यह आईशादो पालेट और साथ ही मैं मैं यूज करूँगी यह शेल जिसका नाम है क्रीम और इसे मैं बिल्कुल अपने हाथ फिंगर से लूँगी और एकदम हलके हाथों से इसे अपलाई कर लूँगी दोस्तों यहां पर आईशादो में हमने कंप्रीट कर लिया है और अब हम लाशेस पर जो है थोड़ा सा काम करेंगे और यहां पर मैं मस्कारा यूज करूँगी और उसके पहले मैं अपने लाशेस को कर लूँगी यहां पर मस्कारा में यूज करूँगी Maybelline से The Hyper Curl Volume Express Mascara और बहुत ही हलके हाथों से आप देख सकते हैं यहे आईप्रोस जो है मैंने बना लिये हैं अब हम यूज कर लेंगे बलश और गया मैं यूज कर रही हूं मिस्कलेर से ठीके जी तो यहां पर ये वाला शेड मैं यूज करूँगी और अप चलते हैं हाइलाइटर की तरफ पीएसी से मैं ये बेक्ठ हाइलाइटर यूज करूँगी लेक्ठ हैं बेक्ठ हैं ओर सम्स्टाइटर अपन्टल्रe यूज कर ले हिरे रियाटर दो लेक्ठ पी प्लेगा ज़ यूज करूँ झाक्पकफ़ए्जकर्फब यूज कर अपhenि 가지 हैं है् करूँग्श करूँग्टपटर के वुटपश्टर यूज कैसे चमक रही है दोस्तों स्किन एकदम बहुत ईजी सा मेकप है ये और अब बारी है लेप्स्टिक की यहां पर मैं यूज करूँगी ये पिंक शेड ये पैलेट है मिस्स क्लेयर से मेकप फिक्सर की जगह पर मैं यूज करूँगी रोज वॉटर आप चाहें तो ड्यूई मेकप फिक्सर का इस्तमाल कर सकते हैं तो दोस्तों कम्प्लीट होता है यहां पर हमारा ग्लासी ग्लास स्किन मेकप लोक तो आप देख सकते हैं कि कितना शाइनी है मेरा चहरा जरूरी नहीं है कि आपके पास ड्यूई प्रादक्स अवेलेबल हो आप लिमिटेद प्रादक्स में भी ड्यूई मेकप लोक और उसका एक्जाम्पल तो मैंने आपको दिखा ही दिया है आज की वीडियो में इस मेकप लोक को आप रोजाना तोर पर क्यारी कर सकते हैं अगर आपको इतना हाइलाइटर और इतना ग्लासी लोक पसंद है तो उमीद करती हूँ कि आपको आज की वीडियो पसंद आई झाल